आज के न्यूज में आप सबका फिर से एक बार स्वागत करता हूं, मैं ashish rathore. सबसे पहले आपको बता दूं मैं कि ankita lokhande किस तरह से एक video वायरल कर रही हैं। उनको पता है कि बरसी आने वाली है Ssr की। कुछ दिन पहले, अभी आज की कल की video है, काफ़ी सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है, उस video को मैं आपको दिखाऊंगा इस video में। लेकिन उन्होंने इस तरह से फिर Ssr का नाम लिया है जिससे कि कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई। उन्होंने कहा है कि Ssr हमारे बीच में तो नहीं है, लेकिन उनकी कमी हमेशा खलेगी। और उन्होंने ये भी बताया कि 12 साल हो गए हैं पवित्र रिश्ता के, और इस सिचुएशन में सीजन 2 भी लाने की तैयारी हो रही है। यानी कि फिर से एक बार Ssr के नाम पे सीजन 2 के नाम को बेचा जा रहा है। लोग अब ये पूछ रहे हैं कि सीजन 2 कब आएगा। थोड़ा सा शर्म कर लेने की ज़रूरत है यहाँ पे कि पूरे देश और दुनिया से लोगों ने इंसाफ की आवाज़ उठाने की मांग करी और लोगों को इंसाफ नहीं, लोगों को पवित्र रिश्ता 2 की चिंता सता रही है। ये कैसी अभद्रता वाली लक्षण है, ये समझ में नहीं आता। दोस्तों, आप लोगों को भी पता है कि अभी तक Ssr के इंसाफ की आवाज़ तेज है और ये दबने वाली नहीं है। श्वेता सिंह कृति की वजह से ये आवाज़ें हमेशा सोशल मीडिया पे हमेशा गूंजती रहती है। एक, एक ऐसी आवाज़ गूंजती है जिससे कि पूरा देश और पूरी दुनिया श्वेता सिंह कृति को सपोर्ट करता है। लेकिन पूरे एसएसआरियन से श्वेता कृति ने अपील करी है और ये क्या संदेश दिया है मैं आपको बताऊंगा इस video में। उन्होंने कहा है कि मैं जो एकांतवास होना चाहती हूं, मैं शांति से जाकर के पहाड़ों पे Ssr की यादों में खोना चाहती हूं। मुझे एक महीना तक मैं इन सारे चीज़ों से दूर रहूंगी, मेरा मोबाइल, मेरा सेल कुछ काम नहीं करेगा, कृपया आप लोग चिंता ना करें। एक फॉलोअर ने यह कमेंट करके कहा कि दीदी मैं आपके साथ हूं, आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, आपका भाई जिंदा है, मैं आपके साथ हूं और आप इस लड़ाई को लड़िए, हम आपके साथ हैं। एक फॉलोअर ने कहा कि आप बिल्कुल बेफिक्र रहें, आप उनकी यादों में खोइए और हम पूरे देशवासी उनकी यादों में खोए हैं। जब तक आप सपोर्ट करते रहेंगे हमारे पूरे एसएसआरियंस आप लोगों को सपोर्ट करेंगे, एसएसआरियन वॉरियर्स आपके साथ है। सोशल मीडिया पे ये बातें अब फिर से गूंजने लगी है। लोग पूछने लगे हैं कि जब Ssr की बरसी आ रही है तो सीजन 2 की बातें क्यों ankita lokhande करती हैं, इनको कोई काम धाम नहीं है, इनके पास कोई भी बात विचार नहीं है। जिस तरह से एकता कपूर इतनी अभद्रता वाली सीरियल बनाती हैं और अपने लाइव में आकर के ये कहती हैं कि एकता मैम आपने मुझे अर्चना का पहचान दिया, आपका बहुत ही शुक्रिया अदा है, तो लोगों ने ट्रोल करना शुरू कर दिया कि अरे ये तो आर्मी के लिए ऐसी गलत फिल्में बनाती हैं और आपके लिए एकता कपूर इतनी अच्छी कैसे हो गई, कब से हो गई। लेकिन जिस तरह से Ssr के नाम पे इन्होंने पब्लिसिटी कमाई है, जब जिस तरह से अभी पूरी तरह से एनसीबी हरकत में है, तो इन्हें यह लगता है कि चलो अभी बहुत बड़ा मुद्दा उठा हुआ है, चलो पवित्र रिश्ता सीजन 2 की थोड़ा सा पब्लिसिटी कर दी जाए। तो इस पर से पूरे सोशल मीडिया पे एसएसआरियन ने इनको ट्रोल करना शुरू कर दिया, लेकिन इनको आदत नहीं छूटती है। ये हमेशा आगा जाती हैं मुंह उठा करके और लोगों के अपील करती हैं कि मुझे देखिए। और जिस तरह से अभी ये सोशल मीडिया पे video वायरल हो रही है, इस video को देखिए आप और देख करके अपनी विचार जरूर व्यक्त कीजिएगा कि क्या आप सोचते हैं इनके video के बारे में, जिस तरह से ये अभद्रता वाली बातें कर रही हैं।
अ, सुशांत आज हमारे बीच नहीं है और सुशांत के बारे में बताना चाहती हूँ। उसने हमेशा मुझे एक्टिंग सिखाई, क्योंकि मैं बहुत ही जूनियर थी और वो बहुत सीनियर थे, तो वो हमेशा मुझे सिखाते थे।